नमस्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का सक्सेज स्टेप्स के स्यूटूब चैनल में देखेंगे इस सिखर सम्मिलन के मुख पॉइंट्स क्या है मुख की बिंदू क्या है तता इस सिखर सम्मिलन का जो उद्देश से है क्या है तता इस सिखर सम्मिलन में जो महिलाओं की भाइदारी है महिलाओं के अंदर जो उद्दमिता की भावना है उसको बढ़ाने के लिए या सिखर सम्मिलन कितना कारिगर साबित होगा तो दोस्तो आईए देख लेते हैं फूट डेटेल के साथ इस सिखर सम्मिलन के बारे में एक चीज़ ओ दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस पे कम से कम एक लाइक आप जरूर किजिएगा इसके साथ दोस्तो अगर आप पहले बार मैं चैनल पर विजिट करते हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर किजिएगा तो दोस्तो आईए देख लेते हैं इस सिखर सम्मिलन की मुख्य पॉइंट्स मुख्य बिंदू क्या है बात अगर करें सबसे पहले यह न्यूज में की हूँ है सिखर सम्मिलन तो महिला में उद्दमेता यानि बिजनस की भावना को बढ़ाने के लिए इसके उद्देश से से दोस्तो केरल स्टार्टप मिसन ने एक अगस्त को कोच्ची में महिला स्टार्टप सिखर सम्मिलन का आयोजन करने की घोषणा की है तो दोस्तो यह जो सिखर सम्मिलन है यह एक अगस्त को आयोजित किया जाएगा कहां पे तो केरल के कोच्ची में ताब इसे याद कर लिजेगा यहां से पूछा जा सकता है कि जो 2019 का माईला स्टार्टप सिखर समिलन है इसका आयोजन कब और कहा किया जाएगा तो एक अगस्त को इसका आयोजन केरल के कोच्ची में किया जाएगा तता इसका जो आयोजन है वो कौन करेगा तो केरल स्टार्टप मीशन के द्वारा तो इतने पॉइंट्स आप याद रखिएगा इससे रिलेटेट एक्जाम्स में डिरेक्टली इससे प्रस्न पूछे जा सकते हैं दोस्तो इसके बाद अगर कुछ मेंड पॉइंट्स के अगर हम बात करें मीला स्टार्टप सिखर सम्मिलन 2019 की जो आपके एक्जाम्स के पॉइंट अभ्यू से बहुत भी इंपॉटेंट है तो सबसे पहले पॉइंट से अगर हम बात करें इस सिखर सम्मिलन के तो इस सिखर सम्मिलन का जो आयोजन है यह KSMU दोरा राश्टी महिला नेटवर्क और भारती उद्योग परिसंग के साथ मिलकर किया जाएगा किसके दोरा तो KSEUM के दोरा राष्टी महिला नेटवर्ग और भाती उद्योग परिसंग के साथ मिलकर इस सिखर समिलन का आयोजन किया जाएगा तता इस सिखर समिलन की थीम क्या रखे गई है तो इसकी थीम है Developing and Inclusive Entrepreneurship Ecosystem हिंदी में कहें तो एक समावेसी उद्यम सिल्ता पारिसित्की का विकास करना इस सिखर समिलन का थीम रखा गया है तो अब इसे याद कर लिजेगा यह जो सिखर समिलन है दो संस्थान मिलकर करेंगे पहले संस्थान का राष्टी महिला नेटवर्क और भाती उद्योग परिसंग यानि CIIII यानि Confederation of Indian Industry यह दो संस्थान मिलकर इस सिखर समिलन का आयोजन करेंगे तो इसकी थीम क्या रखे गई है तो एक समावेसी उद्यम सिल्ता पारिस्थित्की का विकास यानि Developing and Inclusive Entrepreneurship Ecosystem तो यह दो पैंट्स वे इस सिखर समिलन के अगले सिखर समिलन के पैंट्स की अगर हम बात करें यह जो समिलन होगा महीला, पैसेवर, इच्चुक, उद्दमी, काईपुरेट छयत्रगी महतपूर महीला और Startup Suns थाप को के लिए खूला होगा तो यह जो सिखर समिलन है इसमे महीला जितने भी पैसेवर हैं जितने बी विद्नेस मैन हैं वो सामिल हो सकत FLV उसके बाद जितने भी इच्छुक जो उद्दमी बनना चाहती हैं, जितने भी महिलाएं एंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर्पेंटर 19 का जो मेंड मोटीव है वो पेसेवर महिलाओं के अपने उद्यम को सुरू करने के लिए राज में एक समावेसी उद्यम सिलता परिस्थित की तंत्र को बिक्सित करना है तो दोस्तो इस सिखल समयलन का जो मेंड मोटीव है वो समाज में जितनी भी महिलाओं हैं जिनके अंदर एंटर पिंडोसी प्याने उद्यम सिलता की भावना है उसको और प्रुसाहित करने के लिए उनको युद्योग को अस्थापित करने के लिए उनको एक महौल एक साफ सु प्रदर्सन भी इस समयलन में किया जाएगा तो दोस्तो इस टेक एक वैस्विक प्लेटफर्म है इसके तत बीस महिलाओं का चैन किया जाएगा जोस्तो जितने भी जो एक इस प्लेटफर्म है इसका क्या नाम है C. Love Stake इसके तरफ 20 महिला स्टार्टप का चेयन किया जाएगा तता उनके जोरा किये गए जो स्टार्टप है उनका प्रदलसन भी इस समेलल में किया जाएगा यह जो C. Love Stake है यह एक वैस्विक प्लेटफॉर्म है क्या है? यह एक वैस्विक प्लेटफॉर्म है जो महिलाओं के जीवन अस्तर को बहतर बनाने के लिए उद्यम सिल्ता को प्रोसाहित कलता है क्या है दोस्तो इस प्लेटफॉर्म के बारे में आप याद रखेगा इस प्लेटफॉर्म को नाम है C. Love Stake यह एक प्लेटफॉर्म है जो महिलाओं के अंदर मतलब उद्यम सिल्ते यानि entrepreneurship को बढ़ावा देने के लिए उसको Brexit करने के लिए उसको प्रोसाहित करने के लिए या एक बहुत ही अच्छा world level का प्लेटफॉर्म है तो इस प्लेटफॉर्म का भी आप नाम याद रिखेगा सी लॉब स्टेक तो दोस्तो ये थी थी थोड़ी सी जानकारी जो 2019 में महिला सिखर से मिलन महिला स्टार्टप सिखर से मिलन आयोजित किया जा रहा है इससे related कुछ main points के बारे में आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तो थैंक यू थैंक्स पर रोचिंग थैंक यू